हेलो बेटा, <clears throat> आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। आज हम लोग क्लास नाइन्थ में बहुपद में बेटा एक टॉपिक का अध्ययन करेंगे जिसमें कोफिशिएंट निकाला जाता है बेटा। किसी भी जो वेरिएबल होता है उस वेरिएबल का कोफिशिएंट मतलब गुणांक कैसे निकाला जाता है, इसके बारे में हम लोग आज अध्ययन करेंगे। जैसे आपने जाना होगा बेटा कि दो घात का एक बहुपद होता है, व्यापक बहुपद, जिसको हम कहते हैं a x square plus b x और प्लस सी। ये दो घात का व्यापक बहुपद है। इस बहुपद में यदि हमको कोफिशिएंट निकालना है, गुणांक निकालना है, तो हम यहाँ पे कहते हैं बेटा कि जो x square का कोफिशिएंट है, x square का गुणांक है, वो x square का गुणांक a है। तो x square का गुणांक a होगा। उसी प्रकार यहाँ जो चर वेरिएबल है, इस x का कोफिशिएंट आपको निकालना है, तो इस x का गुणांक यहाँ पे बेटा b होगा, ये b होगा। तो इसी प्रकार इसी पे कुछ एग्जाम्पल है कि निम्नलिखित में से प्रत्येक में x square का गुणांक लिखिए। ये आपके बुक से ही प्रश्न है बेटा। इसमें आपका दिया है two plus two plus x square plus x में आपको x square का गुणांक बताना है कि x square का गुणांक कितना होगा। तो यहाँ पे हम देखेंगे जो x square है उस x square के साथ किसी भी संख्या का मल्टीप्लाई नहीं हुआ है, और जहाँ पे किसी भी संख्या का मल्टीप्लाई आगे नहीं हुआ होता है वहाँ गुणांक सदैव एक माना जाता है, वहाँ सदैव एक गुणांक होता है। तो यहाँ पे x square का जो कोफिशिएंट होगा, गुणांक होगा, वो x square का गुणांक एक होगा। तो यहाँ हम लिख सकते हैं x square का गुणांक एक। इसी प्रकार इस सेकंड की हम बात करें तो सेकंड में हमारा है two minus x square plus x cube में जो x square का गुणांक निकालना है, ये गुणांक आपका देखा जाए तो यक्स स्क्वायर के साथ यहाँ जो कोफिशिएंट है वो वन माना जाता है और वन के आगे का जो साइन सिंबल है या साइन है वो माइनस में है, तो यक्स स्क्वायर का जो गुणांक होगा वो यक्स स्क्वायर का गुणांक माइनस एक होगा। तो two minus x square plus x cube में जो यक्स स्क्वायर का गुणांक है वो आपका माइनस वन है। इसी प्रकार हम थर्ड नंबर में देखेंगे तो थर्ड नंबर में हमारा दिया है pi by two into x square plus x में जो एक्स स्क्वायर का गुणांक होगा वो एक्स स्क्वायर का गुणांक आपका एक्स स्क्वायर का जो गुणांक होगा वो आपका पाई बाई टू है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि यहाँ एक्स स्क्वायर का जो गुणांक है वो पाई बाई टू है बेटा। इसी प्रकार फोर नंबर में हम देखेंगे कि रूट टू एक्स और माइनस वन में जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है, अब यहाँ पे एक चीज हम ध्यान देंगे बेटा कि इस पॉलिनोमियल में एक्स स्क्वायर है ही नहीं, और जहां पे एक्स स्क्वायर नहीं है वहां पे एक्स स्क्वायर के गुणांक की बात करें तो वहां सदैव एक्स स्क्वायर का गुणांक जीरो होगा। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं x square zero into x square plus root two x और माइनस वन, अर्थात इस पॉलिनोमियल को हमने इतना लिखा और इसमें जो एक्स स्क्वायर है उसका गुणांक जीरो होगा, तो यहाँ पे हमने लिख दिया root two x minus one में एक्स स्क्वायर का गुणांक इक्वल टू आपका जीरो आ गया बेटा। तो आशा करता हूँ कि गुणांक निकालना आपको अच्छे से समझ में आया होगा। यदि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो कृपया वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।